किसान भायों आज किस वीडियो में हम देखने वाले हैं 16-421 पंदरा ट्रैक्टर के बारे में जो जापानी तक्नीक पे आधारित और भारती ये कंपनी है अभी ये जो ट्रैक्टर है बाजार में जल्द ही आया है लेकिन किसानों के बीच में काफी जादा लोक प्रिय हो रहा है और इसका कारड़ यह है कि इसमें इतने सारे खास फीचर्स दिये गए हैं जिससे यह किसानों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित हो रहा है इस ट्रैक्टर में क्या-क्या खास फीचर्थ हैं और यह किसानों के लिए किस तरीके से उप योगी हो शकता है नमस्कार मैं हूं दियो मार्या और आप लोग देख रहे हैं Smart Kisana YouTube चैनल अगर अभी तक आप लोग Smart Kisana YouTube चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल का इकन दबा दीजिए जिसे आप लोगों को खेती वाइज से संबंध सही सटीक और व्योहरिक जानकारी समय समय पर मिलती रहे आए हम पहले देख लेते हैं इसका लुक पहले के समय में जो ट्रैक्टर आया करते थे तो जो लुक वाइज है कोई बिसेस अंतर नहीं रहता था लेकिन अभी आप लोग इसको देख सकते हैं कि जब ये ट्रैक्टर एक बार रोड पे निकलता है तो लगता है कि हाँ कोई ट् स्टम जिसे जो आपके ट्रैक्टर का इंजन होता है ये कितनों घंटे आप चलाते रहिए और ठंडा पड़ा रहता है और इसकी जो सबसे अची चीज हमको लगती है कि समानेतिया आप देखे आप देखें कारों में ये सिश्टम दिया जा रहा है लेकिन ये जो ट्रैक्ट इंजन देखने को मिलता है जिसका इंजन रेटेड आर्पीम अठारा सो है और यह जो इंजन है 196 येनम का टार्क जनरेट करता है यहां पर हम जस्ट ओपन कर रहे हैं जब हम आप लोगों को प्रोजेक्टर लेंब के बारे में यहां पर बताया है तो यहां पर देखिए आ इस तरीके से आप एक स्विच दबा करके इसको ऊपन कर शकते हैं यहां पर आप लोगों को हाइडॉलिक सिस्टम मिल जाता है ज़िसका जो फिल्टर है यहां पर यह आप लोगों को ड्राई टाईप कर मिलता है जिसकी वजह से यह ज्यादा डियूरेबल हो जाता है और बी की तरफ होने से एक तो आपकी बैटरी भी सेफ रहती है और दूसरी चीज यह है कि यह जो है आगे वेट बढ़ाने का भी काम करता है जिससे जो चक्के होते हैं उठते भी नहीं है और यह आप लोगों को साथ कंपनी के साथ ही यहां पर बंपर मिल जाता है तो यह चीजे हो ही है जस्ट अभी इसको हम यहां पर बंद कर देते हैं इस तरीके से आप बंद करते हैं बड़े ही आराम से बंद हो जाता है यहां पर आप लोगों को जो इस टेरिंग है यह पाउर वाली मिल जाती है और जो यह फ्रंट वाला टायर है यह आपको 616 और 818 के option में मिलता है और जो पिछला इसका जो टायर है यह है तेरा 628 का तेरा 628 का 43 के ट्रेक्टर में काफी अच्छा कॉम्विनेसन है और अब यहां पर हम सब कुछ देख लिए हैं आईए हम आप लोगों को ऊपर चलके दिखाते हैं कि इसकी जो है कमफर्टमिल्टी कैसी है जश्ट जब आते हैं तो यहां पर यह ग्रिप दिया गया है पकड़ करके चटने के लिए और यह जो सीट है यह काफी कमफर्टेबल है जब भी आप आते हैं या कई घंटे भी अगर आपको ट्रेक्टर चलाना होता है तो आप लोगों को समय से नहीं होती है कि अरे हम ट्रेक्टर चला रहे हैं आगर आप 10-12 घंटा कांटीनू भी चलाना है तो आपको ऐसा फिलोगा कि जैसे भी कार की तरह से हम कुछ चला रहे हैं और यह जो सीट है इसको आप एड़जेस्ट भी कर सकते हैं आगे पीछे की तरफ और यहां पर आप लोगों को हाई-लो का गेर मिल जाता है औ अब भी आप लोग जाते हैं तो समानेते आज जब रोड पर निकलेंगे तो इसमें ट्राली के साथ अगर आपको चलाना है तो काफी अच्छी स्पीड मिल जाती है और यहां पर इसका जो इंस्टूमेंट क्लस्टर है यह आप लोगों को सेमी डिजिटल देखने को मिलता ह है जिसकी वजह से यह फिल होगा कि जैसे इसका जो इंस्टूमेंट क्लस्टर है कुछ कार जैसा आप लोगों को मिलता है और यहां पर आप लोग देख सकते हैं एक अच्छी डिजाइन के साथ आप लोगों को मिरर मिल जाता है जिससे कि आप पीशे का नजारा काफी आसान काफी यह फ्लेट फार्म हैं यह काफी ज्यादा फ्लेट है जिसकी वजह से आप लोगों को यहां पर काफी आसानी होती है चणने उतरने या कोई चाक्र देखने की तरफ क्या सिस्टम दिया गया अब हम अगर पीछे बात करें तो यहां पर शीट में आप लोगों को एक रिफलेक्टर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर एक, बोटल का होलडर भी है और अगर आप चार्जिंwegen लगाना चाहते हैं यहाँरत के समीम जब काम कर रहे हैं तो छाई में लगाा शकते हैं तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है और यह इसमें आप लोग अगर देखेंगे तो यह जो दोनों मडगाड है इनको करेक्ट कर दिया गया है एक मोटे से राड से जिससे जो जंजनाहट होती है या जो ट्रेक्टर पूराना हो जाता है तो आवाज आने लगती है तो ऐ आप लोग एड़ेस्ट करके जुताई वगयरा कर सकते हैं कंपनी फिटेड यहां पर आप लोगों को इसकी हिच भी मिल जाती है अब पहले के समय में यह जो शिस्टम था यह चेन के आधार पे था जिसके वज़ए से यह भी आवाज करता था और उतना बहतर भी नहीं लग गया है यहां पर आप लोगों को नंबर प्लेट मिलती है कंपनी ने इतना ज़्यादा धिया है कि नंबर प्लेट मे भी आप लोगों को एक छोटी सी लाइट मिल जाती है अब यह जो इसका इंडीकेटर है ये सभी ट्रेक्टों से अलग एक्दम आप लोगों को मिलेगा, अब देखें यहाँ पर आप लोगों को DRIL लाइट यहाँपर भी देखने को मिल जाती है, इंटी-गेटर में भी, और ये जो है टोटाल LED बेस्ट है, और ये जो है पीछे की लाइट आप लोगों को मिल जा आप लोकोन से सिमिम में जरूर बताएगा और वैसे तो ये किसानों को देखते हुए और उनकी आने वाली समय में जो जरूर ऑन को देखते हुए इस ट्रeक्टर में सारे फीचछ легко और आप लोगों को मिल जाते हैं यह जो ट्रेक्डर है अगर आप लोगों के पास है या आप लोग कोई ट्रेक्टर चला रहे हैं तो उसके मुखाबले इसके फीचर कैसे है और अगर आप चला है तो इसका और ख hm है अपने विचार जो है कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं बाकि हम मिलते हैं आप लोगों से एक नए वीडियो में तब तक के लिए चलते हैं जै जवान जै किसान जै विग्यान